सब्सक्राइब कीजिए रिसब्क्रिशन्स को और दबाईए बेल आइकन को ताकि आगे आने वाली कोई भी या इलेक्ट्रिक बेटल की वीडियो आपसे मिसना हो पाए हैं कि हम अगर इलेक्ट्रिक गाड़ी चलाते हैं मानों की बीचे बैटरी खतम हो जाती है तो कैसे हम घर पहुंचेंगे तो इसके समधान के लिए मैं आपके लिए आज लाएं हो पियाजो की एंटी 3 मिनी इलेक्ट्रिक कार दोसों इस कार में आप पेट्रोल दारकल भी इस् लेकिन इस गाड़ी का डिजाइन काफी अलगया टाटा मेगा पिक्सल से और यह गाड़ी फीचर में काफी अच्छी है अब जैसे कि माल लीजे आप गाड़ी से चले जा रहे हो और आपका हो जाता है फ्यूल खत्म तो आप ऐसे में बैटरी का इस्तिमाल करकर 30 किलो मेटर प्रती घंटे के रफतार से इस गाड़ी से राइड ले पाएंगे और यह गाड़ी सिर्फ बैटरी के दम पर आपको 50 से लेके 60 किलो मेटर तेका रेन दे पाएगी बात करें अगर एक लिटर फ्यूल में किचना कितना यह एवरेज दे देती है तो अगर आप एलेक्रिक का छोटा डिजाइन रखा गया है जो कि काफी अच्छी बात है इस गाड़ी के इंडर आराम के साथ 3 लोग पैट सकेंगे जो कि परस्नली इंडिया में काफी ज्यादा अच्छा होता है वैसे दो डूल सीटो जो कार्स होती है उनमें बहुत दे सारी प्रॉब्लम्स होते है ज दो टाइट की हाप पर आपको पेट्रोल इंजन देखने को मिलती है जो 200C की जो हमारे इंजन रहेगी उसमें आपको कोई भी इलेक्ट्रिक मोटर ने देखने मिलेगा वह एक सिंपल पेट्रोल कार रहेगी जो 300C वाला वेरियंट है उसके अंदर आपको एक अल्लेक्ट्र दोनों का प्रियोग कर लेता है तो गारी सुपर फास रोकेट करा चलेगी और इसकी रफदार लगबख हो जाएगी 9200 प्रतिखंटे और रेंज आपको 50 किलोमेटर पर हावर की अराम के साथ देगी जो की काफी जादा है और यह इंडिया के लिए बेस्ट कार साबित हो जक इससे हम कैस रखते हैं वर्ल्ड की चीपेस्ट कार जो की अब तक सोकेज की गई होगी इसकी प्राइज है डियर लाक रुपे सुरू होती है और टॉप वेजियन की प्राइज आएगी 2 लाक रुपे तक जी हाँ दोस्तो बस अब दोस्तों बात करें इसमें कमी क्या है हर ए लांचिंग अभी तक डिलेड है जो कि काफी जादा आपको या मुझे किसी को भी निराश कर देगी इतनी इच्छी डिजाइन की गाड़ी और इंडिया वी तक नहीं आने पाई तो अब उमीद करेंगे कि क्या कब तक आएगी है हमने टाटा मेगा पिक्सल को भी दिखाया था 2012 में और यह 24 दिखाया दिया गया था तो हम उमीद करते हैं कि 2021 में हम यह गाड़ी देखने को मिल जाएगी और सड़कों पर बात कर अगर इंटरनेशनल मार्केट की तो इंटरनेशनल मार्केट में भी यह आई हाल है आपको किसी भी इंटरनेशनल मार्केट में अभी सेल्सिस की नहीं चालू हुई है तो उमीद करते हैं ये गाड़ी आपको 2021 तक सड़कों पर दौरती हुई दिख जाएगी तो आप क्या सुचते हैं अपना राहे जरूर दे कमेंट बॉक्स में वीडियो पसंद आए तो लाइक कर लिजे चैनल पे नहीं आए तो सस्क्राइब किजिए और बेल आइकन दबार दीजेगा तो थैंक्स ववचिंग मिलते हम नेक्स वीडियो में तब तक कर लिजिए और सुस्क्राइब टेक कियर एंड गुडबाई